तो दोस्तों आजकल फ़ोनों की जंग में अब मोटो भी जो है कूद पड़ा है इस मैदान में, और इस जंग के मैदान में मोटो लेकर आया है अपना एक नया फ़ोन जो कि होने वाला है मोटो का Z four Play. क्या कुछ है इसमें खास बातें, आइए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। तो वहीं अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो इसमें हमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाने वाला है जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आएगा, और साथ में जो इसकी साइज़ है, स्क्रीन की साइज़, वो six point two two inches की साइज़ हमें देखने को मिल जाने वाली है। अगर मैं इसके चिपसेट की बात करूं तो इसमें सिक्स सेवेंटी फाइव स्नैपड्रैगन का चिपसेट देखने को मिल जाने वाला है और जी पी यू भी इसमें सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व एड्रेनो वाला देखने को मिल जाएगा। तो यानी कि अगर गेमिंग लवर्स हो तो गेमिंग फ़ोन ये होने वाला है। वहीं मैं अगर इसकी बात करूं प्रोसेसर की तो इसमें हमें ऑक्टा कोर का two gigahertz dual core processor देखने को मिल जाने वाला है। और यहीं पर अगर हम रैम के बारे में नज़र डालें तो रैम हमें चार जी बी की इसमें देखने को मिल जाएगी। स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ तो इसमें चौंसठ जी बी का स्टोरेज हमें देखने को मिल जाएगा जो कि एक्सपेंडेबल होगा टू टेराबाइट तक। जी हाँ दोस्तों, टू टेराबाइट तक। ये मोटो की सबसे बड़ी खास चीज़ है कि कोई ना कोई की फीचर वो निकाल ही लेता है, और यहाँ पर उसने निकाला है कि टू टेराबाइट तक वो क्या कर सकते हैं, एक्सपेंड इसकी मेमोरी को कर सकते हैं। वहीं अगर मैं हम इसके कैमरे के बारे में नज़र डालें तो इसमें हमें देखने को मिलेगा अड़तालीस मेगापिक्सल का रेयर कैमरा, जो कि मोटो के फ़ोन में पहली बार आ रहा है, अड़तालीस मेगापिक्सल का रेयर कैमरा। अब देखने वाली बात होगी कि ये रियल कैमरा होगा या फिर जस्ट हमें प्रो मोड में देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरे में हमें सोलह मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। हालांकि मुझे लगता है कि जो मोटो है, मोटो को ज़्यादा देना चाहिए था, फ्रंट मेगा फ्रंट कैमरा जो है वो ज़्यादा देना चाहिए था। इसके बाद हम अगर इसके कुछ की फीचर्स की बात करें तो इसमें हमें ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा, यानी कि स्क्रीन के नीचे नहीं, ऑन स्क्रीन पर ही हमें फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाने वाला है। बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें छत्तीस सौ एम ए एच की, यानी कि छत्तीस सौ मिली एम्पियर की बैटरी हमें देखने को मिल जाने वाली है, जो कि लिथियम आयन की बनी होगी, और साथ में फास्ट चार्जिंग जो है इसका चार्जर सपोर्ट करता है। वहीं मैं अगर Launch Date की बात करूँ तो इसमें हमें देखने को मिलेगा ये तेईस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से इंडिया में, जो कि इसकी खबर निकल कर आ रही है कि तीस अप्रैल से लॉन्च होने वाला है। वहीं मैं अगर बात करूँ इसके प्राइसिंग के बारे में तो यार मोटो ने फिर यहाँ से कुछ गलती कर दी है और सैंतीस हज़ार इसकी प्राइसिंग रख दी है, जबकि Xiaomi इससे भी बढ़िया बढ़िया फीचर्स जो है अपने कम दामों में दे रहा है। तो यहाँ पर से मुझे लगता है कि मोटो का जो सबसे बैड फीचर यहाँ पर सामने निकल कर आया है वो उसकी प्राइसिंग ही आई है सैंतीस हज़ार रुपये की। तो एनीवे जो भी इस फ़ोन के बारे में था मैंने आपको बता दिया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।